इस प्रेजेंटेशन का टॉपिक है DNA रेप्लिकेशन DNA रेप्लिकेशन को बहतर तरीके से समझने के लिए पहले आप हमारा वीडियो देखें स्ट्रक्चर ओफ DNA सबसे पहले हम उन एंजाइम्स के बारे में डिसकस करेंगे जो DNA रेप्लिकेशन के प्रॉसेज में हल्पुल है और इस प्रोसेज को काटलाइज करते हैं तो जो सबसे मुख्य एंजाइम है इस प्रोसेज के लिए वो है DNA पॉलिमरेज यह एंजाइम डियोकसी न्यूलुक्लोटाइट को पॉलिमराइज करता है Parental DNA template पर और इस वज़े से इस enzyme को हम DNA dependent DNA polymerase भी कहते हैं क्योंकि यह parental DNA strand को use करके नया उस पर strand synthesize कर रहा होता है दूसरा जो enzyme है उसे हम helicase कहते हैं और यह double stranded DNA को unwind करता है replication के लिए तो base pairs के बीच में जो hydrogen bonding होती है उन hydrogen bonds को break करता है और double stranded DNA को unwind करने का यह काम करता है तीसरा जो enzyme है वो है DNA ligase तो इस process के दौरान जो okazaki fragments बनते हैं तो इन okazaki fragments को join करने का जोडने का काम करता है यह DNA ligase यहाँ पर हमने कुछ terms use करे वे हैं जो हमारे students को शायद अभी तक ना पता हूँ जैसे यह replication fork, okazaki fragments और lagging strand इन सभी terms के बारे में आगे हम discuss करेंगे आगे के presentation में हम इसको बताएंगे अपने students को कि यह सब terms क्या है अब हम उन rules को discuss करेंगे जो DNA replication के दौरान follow होते हैं DNA strand पर कहीं से भी randomly replication शुरू नहीं हो जाता है, DNA strand पर already कुछ defined points हैं, कुछ unique points हैं जहां से replication start होगा और उन points को हम origin of replication बोलते हैं या हम short में इने orai भी बोलते हैं और तीसरा important rule है कि DNA polymerase एक directional activity शो करता है और यह हमेशा nucleotides को जोडता है 5' to 3' direction में तो यह कुछ rules हमें पहले से ही पता हो तो DNA replication को सीखना बहुत आसान हो जाएगा इस diagram की help से हम semi conservative DNA replication को discuss करेंगे तो इस diagram में यह हमने एक parental DNA दिखाया हुआ है, parental DNA का double strand दिखाया हुआ है और यह अभी तक discussion से हमें पता चल चुका है कि जब यह DNA replicate करता है तो इसका यह double strand unwind होता है तो जब यह unwinding के बाद हर एक old strand के साथ में दूसरा एक नया strand polymerize होगा यानि कि अब जब भी DNA replication से एक DNA से जब दो DNA बन रहे होंगे तो दोनों DNA में एक जो strand होगा वो parental होगा और एक जो दूसरा strand होगा वो new strand होगा तो इस तरह के phenomenon को हम बोलते हैं कि यह एक semi conservative synthesis है जिस synthesis में एक old strand conserve किया हुआ है, preserve किया हुआ है और एक नया strand बनाया जा रहा है तो इसी process को, इसी phenomenon को हम semi conservative DNA replication कहते हैं इस diagram की help से हम सीखेंगे कि replication bubble क्या होते हैं तो अभी तक के discussion से हमें पता चल चुका है कि DNA replication कहीं से भी randomly शुरू नहीं हो जाता है किसी भी DNA strand पर कुछ defined points हैं जिने हम origin of replication कहते हैं और एक DNA strand पर एक से ज़्यादा origin of replication हो सकते हैं तो जब भी replication start होगा तो इन ही points से start होगा जो DNA unwind होना शुरू होगा तो वो origin of replication से ही unwind होना शुरू होगा तो यह जब DNA unwind होगा तो यह bubble-like structures यहाँ पर origin of replication पर हमें दिखने शुरू हो जाएंगे तो इन bubble-like structure को हम replication bubbles बोलते हैं तो जब यह नया DNA बनेगा तो यह replication bubble दोनों direction में यह proceed करेंगे और as a result हमें एक DNA से दो daughter DNA molecules हमें मिलेंगे तो इस diagram की help से हमने अपने students को replication bubbles बताने की कोशिश करी है कि यह replication bubbles क्या होते हैं इस diagram की help से हम सीखेंगे replication folk के बारे में तो अभी तक हमने देख लिया है कि replication bubbles क्या होते हैं अब इस diagram को आप visualize कीजिए कि यह बीच से तूट गया यह और फिर हमने इस एक replication bubble के half को हमने थोड़ा सा घुमा दिया 90 डिग्रे पे तो यह इस तरह से एक यह structure आ गया तो हमारी जो NCRT की book में जो हमारे 12th standard के बच्चे पढ़ते हैं तो यह diagram देखते हैं students तो और इसको हम कहते हैं replication folk तो इस diagram की help से मैं अपने students को visualize करवाना चाह रही हूँ कि replication folk का क्या मतलब है कैसे बनता है यह replication folk replication folk DNA के बिल्कुल end से नहीं शुरू होगा DNA replication DNA replication कहीं बीच के point से भी शुरू हो जाएगा लेकिन जब हम replication bubble को अपनी सुविधा के लिए कि बच्चे असानी से समझ सकें इस process को तो हम इस तरह से replication folk अपने students को दिखाते हैं तो इस diagram से मैंने students को समझाने की कोशिश करी है कि replication folk क्या होता है DNA replication को discuss करने के लिए हमारे पास काफी base हमारे पास है अब हम बहुत असानी से DNA replication के process को समझ सकते हैं और discuss कर सकते हैं तो अभी तक हमने जान लिया है replication bubble क्या होता है replication folk क्या होती है तो DNA replication से पहले ये parental DNA unwind हो चुका है और ये जो हमने अभी तक बातें discuss करी हैं अभी तक जो point हमने सीखे हैं वो सब यहां पर इस वाले diagram पे हम देखेंगे कि summarize होंगे वो सारे points तो ये semi conservative DNA replication दिखा रहे हैं क्योंकि एक parental strand है और ये कुछ नए strand बन रहे हैं लेकिन एक कुछ खास बात मुझे दिखाई दे रही है कि एक strand तो ये इस direction में जा रहा है और दूसरे strand ये छोटे-छोटे strands बन रहे हैं ये बिल्कुल opposite direction में बन रहे हैं तो ऐसा क्यों हो रहा है तो ऐसा इसलिए हो रहा है कि अपने students को recall कराना चाहूंगी एक rule हमने बताया था कि ये DNA replication हमेशा 5' to 3' direction में proceed करता है तो 5' to 3' direction का तो हमें rule follow करना ही है साथ में anti-parallel orientation को भी follow करना है anti-parallel orientation क्या होता है कि अगर एक strand 5' to 3' जा रहा है तो दूसरा strand फिर 3' to 5' होगा तो जैसे यहाँ पे देखिए तो ये एक parental strand है जो 3' to 5' रन कर रहा है तो उसी के parallel जो strand बन रहा है वो 5' to 3' प्रोसीड कर रहा है तो इसका मतलब दो rules हमें follow करने पड़ेंगे एक तो anti-parallel orientation और 5' to 3' प्रोसीडिंग तो इस वाले strand पर जो हमारा DNA का जो parental strand है जो कि 3' to 5' रन कर रहा है तो इस पर तो polymerization बहुत आसानी से हो जाएगा इंदा direction 5' to 3' लेकिन जो parental DNA यहाँ पे 5' to 3' रन कर रहा है तो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत आने वाली है जो कि दूसरा rule यहाँ पर follow नहीं होगा अगर हम यहीं से शुरू कर देते हैं DNA replication को तो इसके लिए क्या होता है कि bubble थोड़ा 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 unwind हो रहा है और जितना area unwind हो रहा है तो DNA polymerase जो इस वाले strand पर काम करेगा वो ultra direction में ही polymerize कर पाएगा nucleotides को तो इस 5' to 3' वाले strand पर कई सारे छोटे छोटे strand बनेंगे in the opposite direction तो इस वज़े से यह छोटे छोटे fragments बनते हैं opposite direction में और यहाँ पर एक continuous 3' to 5' वाले strand पर एक हमें continuous strand बन रहा होता है और इस strand को हम leading strand बोलते है जबकि 5' to 3' parental strand पर जो छोटे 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 fragments बन रहा है DNA के in the opposite direction इनको हम oka zaki fragments बोलते है तो 3' to 5' वाले strand पर यह जो continuous fashion में जो synthesis हो रही है polymerization हो रहा है इसको हम continuous synthesis बोलते है जबकि 5' to 3' वाले parental strand पर यह जो fragments में जो synthesis हो रहा है इसको हम discontinuous synthesis बोलते है तो lygase का जो DNA lygase जो आपको हमने पहले ही बताया है तो DNA lygase इन oka zaki fragments को जोडने का काम करेगा इसका मतलब continuous synthesis में DNA lygase का कोई रोल नहीं है DNA lygase का रोल है केवल और केवल discontinuous synthesis में oka zaki fragments को जोईन करने के लिए और इन fragments को हम lagging strands भी बोलते हैं और इस diagram में यहापे hyalikase भी दिखाया हुआ है जो enzyme जो कि DNA को unwind करता रहेगा DNA replication के लिए base pairs को expose करता रहेगा basis को expose करता रहेगा और इस diagram में यह चोटे-चोटे यह कुछ beads like structure दिखाया है जो कि यह single strand stabilizing proteins हमने इनको बताया हुआ है तो क्योंकि थोड़े जब तक वो strands single है तो यह tendency रखते हैं क्योंकि complimentary basis है तो यह tendency रखेंगे कि वापस से hydrogen bond बना ले तो DNA replication पे proceed नहीं कर पाएगा तो इस बज़े से यह जो stabilizing proteins हैं तो यह इनको यहाँ पे जो parental strand पे जो basis हैं जो unwind हो चुके हैं उनको वापस से hydrogen bonding basis के बीच में नहीं बनने देते हैं तो यह कुछ जानकारी थी DNA replication के बारे में इस table में हमने leading strand और lagging strand के references को summarize किया है जो students board की तियारी कर रहे हैं तो उन students के लिए यह differences बहुत important हो सकते हैं क्योंकि board में इस तरह की differences पूछे जा सकते हैं Please check your understanding by answering these questions आएम जाएम हो सकते हैं यह में थिए और लिा में उनकmensक्षब गतरिदन पूदा क्योंकि Captain है